अब शहर के लोग भी चौपाटी का मजा ले सकते हैं। ताजनगरी में जोनल पार्क के पास आगरा विकास प्राधिकरण आकर्षक चौपाटी बना रहा है। बहुत जल्द मुंबई की तर्ज पर चौपाटी का आनंद उठाया जा सकता है।
आगरा में भी मुंबई की तर्ज पर चौपाटी तैयार की जा रही है। चूँकि आगरा एक पर्यटन स्थल ही है, इसलिए एडीए के भरसक प्रयास हैं कि चौपाटी बनाकर जो है लोगों को आकर्षित किया जाए। हम जानते हैं कि चौपाटी को और एक आकर्षक बनाने के लिए एडीए क्या कर रहा है। हमारे साथ जॉइंट सेक्रेटरी हैं, बात करते हैं उनसे।
जी। आ, ये जो आगरा चौपाटी के नाम से जो हम लोग जो खोलने जा रहे हैं आ, मतलब इसमें तकरीबन है ना तीस दुकानें होंगी और इस तीस दुकानों में मतलब हर तरह का मतलब व्यंजन है ना मतलब है ना आगरा वासियों को और पर्यटकों को मिलेगा इसमें। एक ही रूफ के अंदर मतलब नीचे मतलब है ना सभी प्रकार के व्यंजनों का मज़ा लिया जा सकेगा। और इसमें हमने ना मतलब है ना दो तीन इसमें हमने पार्टी पॉइंट्स भी रखे हैं जिसमें आराम से तीस से चालीस लोग अपनी ना मतलब छोटी मोटी पार्टी भी है वो भी कर सकते हैं, गैदरिंग भी कर सकते हैं। और ये बिल्कुल हमारे ना जोनल पार्क के बिल्कुल पास में है तो बड़े लाइक खुले एनवायरनमेंट में एक बहुत ही अच्छी जगह डेवलप करी जा रही है और हम चाहेंगे कि जब भी ये खुले तो लोग आके इसका मज़ा लें।
ये मतलब लोग जानना चाहेंगे कि आगरा में ये किस जगह है, क्या अप्रोच ठीक है? सबसे बड़ी दिक्कत होती है कि एक अप्रोच सही होनी चाहिए, सड़कें अच्छी होनी चाहिए, आसपास का मतलब एक अट्रैक्टिव एटमॉस्फेयर होना चाहिए।
लोग अगर जाके हमारी चौपाटी को देखेंगे तो उनको देखकर मज़ा आएगा क्योंकि वो इतनी अच्छी बनाई है हम लोग ने, इतनी अट्रैक्टिव बनाई है और हमारे जोनल पार्क के बिल्कुल बगल में है। फिर वहाँ से बगल में मतलब है ना लाइक चौड़ी रोडें हैं और वो ताज नगरी में है जो आज की तारीख में अपकमिंग हमारा आ, मतलब एक कॉलोनी है। और, और बगल में खूब बड़े बड़े होटल्स भी हैं। अगर आप देखेंगे बिल्कुल वो ट्राइडेंट होटल के बगल में ही है, मुश्किल से आधा किलोमीटर की दूरी पे है वहाँ से ट्राइडेंट होटल में। तो एक्सेस और उसमें तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, मतलब एक बार बस जाने की देरी है, फिर उसके बाद तो सब अच्छा ही अच्छा है।
फतेहाबाद रोड स्थित ताज नगरी, ताज नगरी इस समय इतना डेवलप हो गया है कि वहाँ चाहे सड़कें हों, चाहे एटमॉस्फेयर हो, ग्रीनरी की बात की जाए तो ग्रीनरी तो आखिर एडीए ने बिल्कुल डिसाइड कर लिया है कि एक चौपाटी को, आगरा को एक नया तोहफा देंगे, चौपाटी को इस तरीके से डेवलप करेंगे कि जो बाहर से आने वाले पर्यटक हैं वो भी मजा लें, जो आगरा के लोग हैं वो भी वीकेंड पर या जब भी उनका मन करे तो वहाँ जाके एक एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ तक कि शायद उन लोगों के लिए जो जैसे न्यू ईयर का प्लान कर रहे हैं तो न्यू ईयर का प्लान भी वो कर सकते हैं। कैमरामैन मनोज के साथ मनीष जैन, Sea News Agra.